अच्छा सुनो, सब्सक्राइब करते वक्त ना घंटी बजा देना ताकि जब मैं ऑनलाइन आऊँ तो तुम्हारे फोन की भी।
नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube चैनल पर। तो आज हम बात करेंगे DELED एग्जाम 2021 लेटेस्ट अपडेट। तो आज हमारी तारीख हो चुकी है 5 मार्च 2021 की बड़ी अपडेट में। सबसे पहले बात करेंगे आज की ब्रेकिंग न्यूज। pnp लेटेस्ट अपडेट को हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। नई शिक्षक भर्ती 2021 की अपडेट को देखेंगे, शिक्षक भर्ती का नया नियम देखें। जी हाँ दोस्तों, आप इस वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक देखिएगा, जहां पर दोस्तों आपको हम बताएंगे जो हमारी पचास हजार पदों पर वैकेंसी आएगी इस साल के अंत तक, उसमें दोस्तों प्रोसेस क्या होगा, कैसे मतलब गुणांक बनेगा, कैसे दोस्तों शिक्षा मित्रों को 25 अंक का भारांक मिलेगा, सब कुछ हम आपको इस वीडियो में बताएंगे। तो वीडियो को आज स्किप नहीं करना है और शेयर भी अपने दोस्तों के साथ करते रहना है, ठीक है ना। तो DELED छात्रों के लिए दोस्तों एक बड़ी खुशखबरी है, उसको भी हम इस वीडियो में देखेंगे। DELED 2018 बैच चतुर्थ सेमेस्टर रिजल्ट। जी हाँ दोस्तों, ये रिजल्ट किसी भी वक्त जारी हो सकता है, क्योंकि दोस्तों देखिए इन बच्चों का जो कॉपियाँ थी ना फोर्थ सेमेस्टर की, वो 25 फरवरी से इसको चेक किया जा रहा है। और दोस्तों जो भी प्रैक्टिकल का नंबर था उसे 3 मार्च तक ऑनलाइन अपलोड किया जा चुका है। मतलब आपका इंटर्नशिप, प्रैक्टिकल सब कुछ अपलोड हो चुका है। 18 बैच की बात कर रहे हैं, जिसमें दोस्तों फोर्थ सेमेस्टर का पेपर हुआ था, जिन बच्चों को प्रमोट नहीं किया गया था। तो ये दोस्तों पूरा प्रोसेस है। लेकिन एक और अपडेट हम बता दें आपको, अब भाई pnp मोड में आ चुकी है कि 2018 बैच को मतलब बिल्कुल क्लियर कर दिया जाए। इसीलिए दोस्तों उनकी वेबसाइट को रीओपन किया गया है कि अगर 18 बैच में किसी भी बच्चे का first semester, second semester, third semester practical में नंबर मतलब नहीं चढ़ पाया किसी भी कारणवश, तो उस नंबर को ऑनलाइन अपलोड किया जा रहा है। अगर अभी तक आपके कॉलेज वालों ने नहीं किया तो उनको इस वीडियो का लिंक दे दीजिएगा कि 3 मार्च से लेकर 6 मार्च, जी हाँ दोस्तों कल अंतिम तारीख होगी। कल के बाद दोस्तों फिर आपका प्रैक्टिकल का नंबर अपलोड नहीं हो पाएगा। अगर आप फेल हुए हैं तो कॉलेज से तुरंत संपर्क करिए ताकि दोस्तों आपके प्रैक्टिकल के नंबर वो ऑनलाइन अपलोड कर दें, ठीक है। बाकी कमेंट बॉक्स में नीचे दोस्तों सारा लिंक दिया गया है, उसके माध्यम से आप अधिक जानकारी प्राप्त कर पाएंगे। एक और अपडेट हम आपको दे दें, एडेड जूनियर हाई स्कूल शिक्षक भर्ती 2 दिन में दोस्तों 14,000 से ज़्यादा पंजीकरण हुआ, 1300 आवेदन। 1300 मतलब दोस्तों ये फाइनल आवेदन हो गया, होता है ना फाइनल प्रिंट ले लेना, बिल्कुल पूरा कंप्लीट कर लिया, पैसा वैसा देके। बाकी कुछ बच्चे आते सिर्फ पंजीकरण करा लेते रजिस्ट्रेशन, पैसा पेमेंट आराम से करते हैं। एक और अपडेट है गाइस कि एलटी ग्रेड के खाली पदों की जांच कर मांगी गई रिपोर्ट, इस अपडेट को भी देखेंगे। देखिए दोस्तों जो ये एडेड जूनियर स्कूल वाली भर्ती थी ना, यहाँ पर DELED छात्रों को मौका मिला है। तो दोस्तों DELED 2017 बैच के बच्चों ने आवेदन काफी मात्रा में किया है। 18 बैच के छात्र दोस्तों लगे हैं। देखिए 18 बैच को उन बच्चों को भी मौका नहीं मिल पाया जिन बच्चों को प्रमोट नहीं किया गया था। जी हाँ दोस्तों, जो बच्चे पहले प्रमोट हो गए थे उनका तो रिजल्ट आ गया, तो जिन बच्चों को बाद में मतलब पेपर देना पड़ा फोर्थ सेमेस्टर का फरवरी में, अभी तक दोस्तों आपका रिजल्ट नहीं आ पाया। आपको बता दें 3 मार्च से लेकर 17 मार्च आवेदन की मतलब तारीख है, मतलब 17 मार्च के बाद इस भर्ती परीक्षा में ऑनलाइन आवेदन नहीं हो पाएगा, ठीक है। इसको भी जरा आपको ध्यान में रखना है।
उसके बाद देखिए आगे की अपडेट की शिक्षा मित्रों का मानदेय दो गुना करे सरकार, दस हजार में जीवन यापन करना मुश्किल। तो दोस्त ये अपडेट है शिक्षा मित्रों को लेकर। तो अगर शिक्षा मित्रों का जो सैलरी है ना, अगर उसको डबल नहीं किया जाता तो मतलब नुकसान हो रहा उनका। सोचिए आज के दिन दस हजार क्या होता है, ठीक है ना। तो इस पर सरकार को सोचना चाहिए। वैसे डीएलएड छात्रों के साथ बड़ा धोखा। जी हाँ दोस्तों, धोखा ये हो रहा है कि अट्ठारह बैच के छात्र सभी नहीं, आधे बच्चे जो पास हुए थे उनको तो मौका मिल रहा है, लेकिन जो बच्चे फेल हुए थे उन बच्चों को दोस्तों नई भर्ती से बाहर होना पड़ेगा। कुछ बच्चों के मैसेजेस भी आए कि सर हमने जूनियर भर्ती का मतलब जो टेट की परीक्षा होती है उस, उसको उन्होंने क्लियर कर लिया, लेकिन गाइस अब जब तक रिजल्ट नहीं आएगा फोर्थ सेमेस्टर का, ये बच्चे ऑनलाइन आवेदन नहीं कर पाएंगे। तो यहाँ पर दोस्तों चाहिए सरकार को या pnp को कि जल्दी से जल्दी इन बच्चों का रिजल्ट घोषित करे ताकि आपको भी नई भर्ती में मौका मिले। तो गाइस आप भी अपनी आवाज़ उठाने के लिए वीडियो को शेयर करिएगा, अपने दोस्तों के साथ बताइए कि आपके दोस्त भी एकजुट हो ताकि आपको जूनियर भर्ती में मौका मिल सके। रिजल्ट नहीं आया तो शिक्षक भर्ती से बाहर। जी हाँ दोस्तों, ये बात तो कंफर्म है, बिना रिजल्ट के भर्ती में मौका नहीं मिलेगा। डीएलएड तृतीय सेमेस्टर बैक पेपर परीक्षा की तारीख 2021 को भी हम इस वीडियो में कवर करेंगे। तो चलिए दोस्तों, आज हम पहले शिक्षक भर्ती का नया नियम देखेंगे और कैसे दोस्तों आपको नौकरी मिलती है बिल्कुल शुरू से लेकर अंत तक। आज आप लोग भी दोस्तों कैलकुलेटर या मोबाइल फोन लेकर बैठिएगा ताकि दोस्तों आपको पता चले कि आगे चलकर आपको नौकरी पाना आपके लिए आसान होगा या मुश्किल, ठीक है ना। तो चलिए शुरू करते हैं। देखिए दोस्तों, सबसे पहले सभी बच्चों का मतलब हाई स्कूल का परसेंटेज देखा जाएगा, ठीक है। उसके बाद दोस्तों नंबर आपका परसेंटेज इंटर का देखा जाएगा, फिर दोस्तों आपके ग्रेजुएशन में कितने परसेंटेज है इसको देखा जाएगा। उसके बाद दोस्तों डीएलएड में कितने परसेंट बन रहे हैं या बीएड अगर आपने कर रखा हो तो बीएड में कितने परसेंटेज है उसको देखा जाएगा। और सभी का दोस्तों यहाँ पर दस दस परसेंट लिया जाएगा, ठीक है ना। इसको जरा हम आपको बताते चलेंगे अभी, बिल्कुल बेसिक से आप लोग परेशान मत होइएगा। ये हो गया। अब जैसे दोस्तों मान लेते हैं कि आपने हाई स्कूल में कितने परसेंट लाए होंगे, सत्तर परसेंट लाए होंगे, ठीक है। हो सकता है काफ़ी बच्चे सत्तर परसेंट लाए होंगे, कुछ बच्चे दोस्तों इंटर में अस्सी परसेंट ले आए होंगे, कुछ बच्चे दोस्तों ग्रेजुएशन में साठ ही परसेंट लाए होंगे, कुछ बच्चे डीएलएड में अस्सी परसेंट ले आएंगे। इसको जरा समझते हैं हम लोग। तो जो बच्चे दोस्तों इंटर में सत्तर परसेंट मतलब हाई स्कूल में सत्तर परसेंट लाए, सबको मतलब आपको दस से भाग कर देना होता है, ठीक है। जितने भी दोस्तों आपके परसेंटेज आते हैं उसको आप दस से भाग कर दीजिए। सत्तर में दस से भाग करेंगे यहाँ सात आ जाएगा, अस्सी में दस से भाग करेंगे दोस्तों यहाँ पर आठ आ जाएगा, फिर यहाँ साठ में दस से भाग करेंगे तो यहाँ छः आ जाएगा, अस्सी में दस से भाग करेंगे तो आठ आ जाएगा। इन सबको दोस्तों जोड़ लेना है, आठ इस प्लस का चिन्ह बना लीजिए बीच में, तो आठ और सात पंद्रह हो गया, पंद्रह छः इक्कीस, इक्कीस आठ उनतीस, ये दोस्तों आपका गुणांक बन गया, ठीक है। ये किसका है दोस्तों आपका मतलब एकेडमिक हो गया कि आपने हाई स्कूल से लेकर डीएलएड तक इतना मतलब गुणांक बनाया। और आपको बता दें ये दोस्तों आपका गुणांक हाई स्कूल से लेके इंटर तक का है, ठीक है, आपकी मेहनत का। लेकिन यहाँ पर जो इस भर्ती में नई भर्ती आएगी ना पचास हजार से ज्यादा, यहाँ पर दोस्तों आपने सुना होगा शिक्षा मित्रों को पच्चीस अंक का भारांक मिलेगा, ठीक है।
तो सोचिए दोस्तों, आप लोग इतनी मेहनत करके उनतीस नंबर आपका हाई स्कूल, ठीक है, इंटर, ग्रेजुएशन और डीएलएड का जोड़ के उनतीस बन रहा है, लेकिन शिक्षा मित्रों को पच्चीस अंक का भारांक बिल्कुल मुफ़्त में दे दिया जाएगा। सोचिएगा इस आप इतनी मेहनत करेंगे तो उनतीस पाएँगे, इतने सालों की मेहनत से, लेकिन शिक्षा मित्रों के यहाँ फ्री में पच्चीस अंक का भारांक मिलेगा, जिससे गाइस उसके बाद देखिए शिक्षा मित्रों को पच्चीस अंक का भारांक मिलेगा। उसके बाद दोस्तों इनका मतलब एक तरफ़ हाई स्कूल होगा, इंटर होगा, ग्रेजुएशन होगा, डीएलएड होगा, ठीक है, इसको भी दोस्तों इनका जोड़ा जाएगा, उसके बाद प्लस सुपर टेट का। इसीलिए दोस्तों शिक्षा मित्रों को नौकरी पाना कितना आसान हो जाता है। तो शिक्षा मित्रों से गाइस आप कंपटीशन नहीं कर पाएँगे जितने भी डीएलएड के छात्र हैं, ठीक है, तो आप इनसे कंपटीशन नहीं कर सकते। शिक्षा मित्र अगर दोस्तों सुपर टेट की परीक्षा को सिर्फ़ पास भी कर लिए, जो कि दोस्तों नई कटाव देखिए आपको बताते सुपर टेट के बारे में, ये तो ये हो गया। आपके मन में एक और सवाल होगा कि यार यूपी टेट या सी टेट की जो आप परीक्षा देते हैं, ठीक है, मतलब कुल मिला के टीईटी की परीक्षा जो देते हैं उसका क्या मतलब होता है। गाइस अभी तक पहले कुछ दिन पहले एक अपडेट आई थी कि जो भी दोस्तों आपका टेट का नंबर होगा उसका एक बटे चार अंक जोड़ा जाएगा मेरिट में। जैसा कि दोस्तों हम बता रहे थे अभी उनतीस अंक आपको बताया था ना, जोड़ जाड़ के यहाँ बना था, इसमें दोस्तों बात हुई थी, लेकिन अभी तक इसको फाइनल नहीं किया गया। न तो दोस्तों आपकी शिक्षक भर्ती में इंटरव्यू का कोई राउंड है, ये दो बड़ी खुशखबरी, ना तो इंटरव्यू है न तो टेट का नंबर लिया जा रहा है। तो मतलब अगर आपने यूपी टेट या सी टेट में सिर्फ परीक्षा को पास कर लिया तो बढ़िया है, ठीक है ना। तो ये दोस्तों बात होगी। तो टेट की परीक्षा को सिर्फ आपको पास करना है। तो देखिए जो हमारा यूपी टेट या दोस्तों सी टेट की परीक्षा होती है, इसको जरा हम आपको एक्सप्लेन कर देते हैं, ठीक है ना। तो देखिए अगर आप जनरल कैटेगरी के छात्र हैं तो आपको पास होने के लिए नब्बे नंबर लाना पड़ेगा। अगर आप ईडब्ल्यूएस में भी आते हैं तो भी आपको पास होने के लिए नब्बे नंबर। बाकी दोस्तों आप अन्य किसी भी आरक्षित वर्ग में आते होंगे, चाहे ओबीसी हो, चाहे एससी हो, चाहे एसटी हो, चाहे फिजिकल हैंडीकैप हो, तो दोस्तों आपको पास होने के लिए बयासी नंबर, इसको ध्यान रखना है। यूपी टेट और सी टेट की जो पासिंग मार्क है नब्बे नंबर और बयासी होती है। अब दोस्तों बात आती है सुपर टेट, एस टेट। अब दोस्तों यहाँ पर जो हमारी पासिंग मार्क होती है जरा समझिए पहले, जनरल कैटेगरी और ईडब्ल्यूएस कैटेगरी में गाइस आपको पास होने के लिए लाना पड़ेगा सत्तानवे नंबर। पिछली भर्ती की बात करें उनहत्तर हजार भर्ती में दोस्तों ये कटाप रखी गई थी और उसमें एक और नियम आया था उस समय से गाइस की सरकार जब भी चाहे कटाप को बढ़ा भी सकती है, घटा भी सकती है। तो मतलब सरकार के पास पावर है, सत्तानवे से भी दोस्तों ज्यादा आपकी पासिंग मार्क लग सकती है। बाकी यहाँ पर अगर OBC, SC, ST, physical handicap छात्रों के लिए दोस्तों जो कटाप रखी गई थी वो नब्बे नंबर। देखिए यहाँ पर जनरल छात्रों को फायदा हो जाता है। अगर मान लेते दोस्तों आप जनरल कैटेगरी के छात्र हैं और फिजिकल हैंडीकैप कोटा में आते हैं तो आपको पास होने के लिए नब्बे नंबर ही लाना है, तब आपको दोस्तों सत्तानवे नहीं लाना है, ठीक है। ये फायदा मिलता है जनरल कैटेगरी के फिजिकल हैंडीकैप छात्रों को, क्योंकि उनका बड़ा कोटा होता है फिजिकल हैंडीकैप का।
तो दोस्तों हमने आपको बता दिया आगे यूपी टेट का क्या होगा, सुपर टेट का क्या होगा। देखिए हाँ, पहले दोस्तों जैसे कि आपने यहाँ तक उनतीस अंक का मतलब आपने गुणांक बना लिया, इसको जरा समझिए पहले, ठीक है। अब उसके बाद दोस्तों जो भी आप सुपर टेट में नंबर स्कोर करते हैं, जी हाँ दोस्तों 150 नंबर का सुपर टेट का पेपर होता है। अगर मान लेते हैं कि आपने सुपर टेट में 150 में से 100 नंबर लिए हैं, जितने भी नंबर दोस्तों लाएंगे उसका 60% हमें निकालना पड़ता है। 100 का 60% अगर आप निकालेंगे तो कितना हो जाएगा, एक जीरो से एक जीरो कट गया, पंद्रह कम पंद्रह, पंद्रह चौके साठ, दस गुणे चार हो गया चालीस। तो दोस्तों ये आपका चालीस अंक यहाँ से आ गया, समझिए पहले। अभी आपने दोस्तों उनतीस अंक बनाया था, यहाँ से चालीस आ गया, इसको जरा जोड़ लेंगे तो हमारा हो जाएगा सिक्सटी नाइन, ठीक है। ये दोस्तों आपकी फाइनल मेरिट होगी, इसी के अकॉर्डिंग आपको नियुक्ति पत्र मिलेगा। उनतीस अंक दोस्तों हमने यहाँ पर आपको जोड़ जाड़ के बताया था कि आप हाई स्कूल में इतना, इंटर में, ग्रेजुएशन में और डीएलएड में सब लोग अपना परसेंटेज देख लेंगे। हाई स्कूल में अगर आपका पैंसठ आ रहा हो तो पैंसठ कर दीजिएगा, छियासठ जो भी हो उसके अकॉर्डिंग निकालिएगा, ठीक है गाइस। तो हमने एवरेज लिया कि अगर आपने 150 में से 100 नंबर स्कोर किया तो आप उनहत्तर अंक गुणांक तक बन जाएंगे। और आपको बता दें इस बार दोस्तों जो हमारी वैकेंसी आई थी उनहत्तर हज़ार, इसमें दोस्तों जनरल कैटेगरी के छात्र भी उनहत्तर पर नौकरी पा गए थे, ओबीसी वाले भी पा गए थे, एससी में दोस्तों कट ऑफ और भी ज़्यादा डाउन थी, एसटी में भी मिल गई थी, फिजिकल हैंडीकैप में भी। तो अगर दोस्तों ये नॉर्मल सा अगर एवरेज आपका चल रहा है तो इसके अकॉर्डिंग आपको नौकरी मिल जाएगी, ठीक है। बाकी दोस्त ये बातें होगी, कुछ और छूटा होगा तो अगली वीडियो में उसको कवर कर देंगे। बाकी दोस्तों हमने अपडेट आपको दे दी कि भाई जो जूनियर स्कूल है वहाँ पर क्या क्या प्रोसेस हो रहा है, ठीक है। देखिए प्रदेश के तीन हजार उनचास अशासकीय सहायता प्राप्त जूनियर हाई स्कूल में शिक्षक भर्ती के लिए ऑनलाइन आवेदन शुरू है। दो दिन में दोस्तों गुरुवार शाम साढ़े छः बजे तक तकरीबन चौदह हजार से ज़्यादा पंजीकरण कराया गया। तेरह सौ अभ्यर्थी ने अंतिम रूप से आवेदन कर दिया है। तो प्रधानाध्यापक के तीन सौ नौ पद हैं, सहायक अध्यापक के पंद्रह सौ चार पद हैं, ठीक है ना। पेपर अठारह अप्रैल को कराया जाएगा दोस्तों, ये सब बातें हैं। और पेपर देखिए आपको बता दें यहाँ पर ढाई घंटे का पेपर ये भी होगा जिसमें एक सौ पचास क्वेश्चन पूछे जाएंगे। सत्रह मार्च तक आवेदन कर सकते हैं। देखिए आवेदन की तारीख सत्रह मार्च ही है फाइनल। तो अगर रिजल्ट फोर्थ सेमेस्टर का आ जाएगा तो इन बच्चों को आवेदन का मौका मिल जाएगा, नहीं आता तो फिर नहीं मिलेगा। देखिए अगर आपकी बैक वैक लगी है तो भी आपको दिक्कत होगी, ठीक है। तो बाकी दोस्तों अगली अपडेट एक और वीडियो में देंगे, डीएलएड तृतीय सेमेस्टर की जो भी अपडेट्स आएंगी और बैक पेपर परीक्षा की तारीख, दोनों अपडेट्स को गाइस हम आने वाली वीडियोस में कवर करेंगे। देखिए 3rd semester का पेपर हर हालत में हमें मार्च में कराना पड़ेगा। अगर मार्च में आपका पेपर नहीं हो पाया तो अप्रैल में बहुत ही मुश्किल हो जाएगा। फिर मई में भी आपका इंटर का पेपर चलता रहे तो मई के लास्ट में पेपर होगा, तो उसका रिजल्ट कब आएगा? जब दोस्तों आपको फोर्थ सेमेस्टर तब तक मतलब नहीं होता पूरा दो साल कंप्लीट हो जाएगा। तो इतना लेट होने से नुकसान आपका है गाइस, तो आपको थोड़ा सा एक्टिव होना पड़ेगा, नहीं तो फिर नई भर्ती से आपको हाथ धोना पड़ेगा। तो गाइस मिलेंगे एक और वीडियो में और भी अधिक अपडेट के साथ, तब तक के लिए स्टे कनेक्टेड। और तृतीय सेमेस्टर परीक्षा की तारीख, फोर्थ सेमेस्टर, दोनों दोस्तों लिंक नीचे कमेंट बॉक्स में दिया गया, वहां से आप चेक करते रहिए। जैसे ही दोस्तों कोई लेटेस्ट अपडेट आएगी वो आप देख पाएंगे, ठीक है। बाकी अगर आपने सीटेट का रिजल्ट डाउनलोड नहीं किया, सीटेट का सर्टिफिकेट, ठीक है, डिजी लॉकर से, वो भी दोस्तों उसका लिंक नीचे दिया गया है। और अधिक जानकारी के लिए आपको हमने वेबसाइट बता रखा है कौन सी, deled ठीक है, रिजल्ट डॉट कॉम, इसको जरा ध्यान में रखिएगा, इससे दोस्तों आपको काफ़ी फायदा मिलेगा। DELED result dot com. फिर मिलते हैं, तब तक के लिए stay connected, have a nice day.